जैहिन फ्यूचर ओफिसर्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आज इस वीडियो में हम देखेंगे 0.22 बोर राइफल की करेक्टरिस्टिक और साथ ही पढ़ेंगे वैपन ट्रेनिंग के दोरान ध्यान रखने वाली कुछ खास बाते हैं राइफल पॉंट टू तू में कैज़िस्क दो वर। जटेई ऐ वर्जन नमबर वन इस राइफल पॉंट टू टू नमबर फोर एड्व्श नमबर तू इस राइफल पॉंट टू टू ड्यू दिलेक्स झाए इन दोनों का मेकानिजम लग बख सेम ही है आईये देख लेते ा अगर मैं length की बात करूं तो 0.22 Mark 4 की length 45 inches रहेगी और 0.22 Deluxe की length 43 inches रहेगी वहीं 0.22 Mark 4 का weight 3.93 kg और 0.22 Deluxe का 2.78 magazine के अगर मैं बात करूं तो 0.22 Mark 4 में 10 rounds capacity है जबकि 0.22 Deluxe में 5 rounds की muscle velocity दोनों की ही same है 2700 feet per second वहीं grooves के अगर मैं बात करूं तो दोनों में ही 6-6 grooves पाए जाती है effective range भी दोनों की same ही है यानि की 25 yards maximum range 1700 yards at 33 angle same for both rifles caliber जो की इसके नाम से ही पता लगता है ऐसे की rifle का नाम ही 0.22 है तो यानि की उसका caliber भी 0.22 का ही होगा वहीं उसमें जो ammunition यानि की आप जो bullet यूज़ करेंगे वो भी 0.22 की ही होगी rate of fire के अगर मैं बात करूं तो दोनों rifles normal rate of fire पर 5 rounds per minute fire करती है वही rapid पर 10-15 rounds per minute fire करती है इसके बाद हम पढ़ते हैं handling of 0.22 rifle एक अच्छे fire के खूबी है कि वो तेजी से rifle को भरे, load करे और दुरूस्त fire करे वहीं rifle .22 को खोलना और जोडना और उसकी side setting भी के बार practical के दोरान या फिर return exam में भी पूछ ली जाती है सबसे पहले हम देखते हैं rifle को खोलना खोलने के लिए सबसे पहले bayonet, फिर sling, bolt और फिर case collector को खोला जाता है sling को उतारे और roll करते हुए ground पर रख दिये safety catch की position याद रखे, खोलते समय S पर हो bolt lever को उपर की तरफ उठाते हुए, bolt को पीछे की तरफ खींचे और rifle से अलग करें आखिर में case collector catch को दबाते हुए case collector को अलग करें और साफ जगा पर रखें आईए अब देखते हैं जोडना rifle को जोडने के लिए देख ले कि safety catch की position आर पर है bolt को उठाए और bolt head को tight करें उसके बाद bolt को guide के साथ मिलाते हुए fit करें पुर्जो का registration number चेक करें यदि आपने दो से ज्यादा rifle के पुर्जे खोले हुए हैं trigger दबाए safety catch S पर करें slink को rifle में fit करें और bayonet सबसे बाद में fit करें उसके बाद एक important definition आती है side setting की कहीं बाद आपके practical वर written exam में इसकी definition पूछ ले जाती है बताए side setting क्या है thumb spring को press करें और side को set करें याद रखें muscle की तरफ ले जाने से range बढ़ती है rifle को use करने के साथ साथ rifle की सफाई करना भी उतना ही ज़रूरी है सफाई करने के तीन तरीके हैं first is arm supply, second is firing के दोरान सफाई and third is firing के बाद की सफाई arm सफाई के फर्दर तीन points हागाई daily सफाई daily सफाई याणि कि जो रोज के रोज की जा सकती है उसके बाद weekly सफाई and then quarterly सफाई एक important note कि सफाई के लिए चिंदी का साई चार इंटू 1.5 इंच और oil के साथ चिंदी का साई चार इंटू 1 इंची ही होना चाहिए अब देख लेते हैं कुछ सुरक्षा संबंदी बात दे firing point से पहले जांच लें कि हत्यार clear, magazine उत्रा हुआ और safety device लगा हुआ हूँ मजल हमेशा सुरक्षित दिशा में हो, drill के दोरान cartridge का इस्तमाल नहीं करना चाहिए ammunition practice के मुताबिक ही issue होना चाहिए, हरकत सिरफ चाल करने पर ही की जानी चाहिए chamber हमेशा खाली होना चाहिए और dry exercise से पहले हत्यार का निरिक्षन हमें कर लेना चाहिए ये बाते थी firing point से पहले की अब जान लेते हैं firing point पर ध्यान रखने वाली बाते ammunition के सफाई और damage का ध्यान रखें, barrel सुरक्षित दिशा में है इसका भी ध्यान रखें, rifle में ammunition केवल हूकम पर ही भरें, सही खाली करके कारवाई करें इसके बात cadets आता है NPI, यानि की mean point of impact, एक साथ और एक ही target पर fire की गई गोलियों के केंदर बिंदू को group का mean point of impact कहते हैं grouping capacity, fire के fire की गई गोलियों के circle के दाएरे या diameter को उस fire की grouping capacity कहते हैं so cadets ये था आपका आज का lecture, I hope कि आपको lecture अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को like और subscribe करना ना भूले, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तर के लिए जय हिंद, जय भारत